Hello friends, welcome again to my YouTube channel. तो Mission 95 प्लस के इस फर्स्ट एपिसोड में आज हम डिस्कस करेंगे Cash Flow Statement के बारे में। जैसे कि आपको ऑलरेडी एक्सप्लेन कर दिया गया है कि Mission 95 प्लस हमारा एक 60 डेज स्ट्रेटेजी है जिसमें हम accountancy 12th class के बोर्ड एग्जाम्स के लिए अच्छे से प्रिपेयर करेंगे। विद इन 60 डेज आपको एपिसोड्स दिए जाएंगे मंडे टू फ्राइडे। उन एपिसोड्स के थ्रू आप अपनी accountancy का पूरा सिलेबस यहीं पर कंप्लीट कर सकते हैं विद सेल्फ प्रैक्टिस। तो Mission 95 प्लस के इस फर्स्ट एपिसोड में हम Cash Flow Statement स्टार्ट करने वाले हैं बिल्कुल Basic Concept से। तो चलिए डिस्कस करते हैं। डिस्कस करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर अब तक आपने हमारी इस वीडियो को अपने फ्रेंड सर्कल्स में शेयर नहीं किया है तो अभी तुरंत जाइए और शेयर कर दीजिए। अगर फर्स्ट टाइम चैनल पर आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक कर दीजिए ताकि फ्यूचर में जितनी भी वीडियोस आपको दी जाएं उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। दोबारा hello friends, welcome again to my YouTube channel. So Mission 95 plus के इस फर्स्ट एपिसोड में आज हम डिस्कस करेंगे Cash Flow Statement के बारे में। जैसे कि आपको ऑलरेडी एक्सप्लेन कर दिया गया है, Mission 95 प्लस हमारी एक स्पेशल सीरीज है 12th class accountancy subject के लिए। ये एक ऐसी सीरीज होने वाली है जहां पर आपको विद इन 60 डेज कंप्लीट accountancy का सिलेबस करवाया जाएगा ताकि फाइनल एग्जाम्स के लिए, स्पेशली accountancy जैसे प्रैक्टिकल सब्जेक्ट के लिए आप अच्छे से प्रिपेयर कर पाओ विद सेल्फ प्रैक्टिस। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। लेकिन स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप फर्स्ट टाइम हमारे चैनल पर आए हो तो सब्सक्राइब कर दीजिए। सब्सक्राइब करने के साथ जो बेल आइकन अपीयर होगी उसको भी क्लिक कर दीजिए ताकि फ्यूचर में जितने भी हमारे एपिसोड्स आएंगे उसके रिगार्डिंग नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। अपने फ्रेंड सर्कल्स में हमारे जितने भी एपिसोड्स हैं वो ज़रूर शेयर कर दीजिए ताकि कुछ बेनिफिट उनको भी हो जाए और कुछ बेनिफिट हमें भी हो जाए। तो चलिए देखते हैं कि आज के इस फर्स्ट एपिसोड में हम क्या डिस्कस करने वाले हैं Cash Flow Statement के बारे में। सो ये हमारे पास कंप्लीट डिटेल जो आज हम डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले तो हम ये बताएंगे कि भाई Cash Flow Statement होता क्या है। नॉर्मली हर एक स्टूडेंट को पता है कि Cash Flow Statement एक Statement है जिसमें Cash के रिगार्डिंग सारी ट्रांजैक्शंस रिकॉर्ड की जाती हैं। देन इसके बाद हम अंडरस्टैंड करेंगे कि Cash Flow Statement को हम कितनी कैटेगरीज में डिवाइड कर सकते हैं। बेसिकली Cash Flow Statement को थ्री कैटेगरीज में डिवाइड किया जाता है, operating activity, investing activity and financing activity. तो उनको हम आज डिटेल में अंडरस्टैंड करेंगे क्योंकि ये आपका Basic Concept है।
अगर Basic Concept आपको सही से समझ आया तभी प्रैक्टिकल पॉसिबल हो पाएंगे। देन हम देखेंगे कि भाई Cash Flow Statement का ऑब्जेक्टिव क्या है, क्यों प्रिपेयर किया जाता है ये। देन इसके बाद अगर Cash Flow Statement हम बना रहे हैं तो 11th में हमने कैश बुक क्यों की, की थी, यानी इन दोनों में डिफरेंस क्या है। अगर हम कैश बुक प्रिपेयर कर रहे हैं उससे भी हमें Cash के बारे में सारी इंफॉर्मेशन मिलती है, और Cash Flow Statement उससे भी हमें Cash के बारे में इंफॉर्मेशन मिलती है। तो दोनों में से कोई एक बनाए तो चलेगा या दोनों बनानी पड़ेंगी, दोनों में डिफरेंस क्या है ये भी आपको पता चल जाएगा। और लास्ट में हम इसके कुछ प्रैक्टिकल क्वेश्चंस करेंगे। चलिए, सो Cash Flow Statement होता क्या है, Basic Concept डिटेल में अंडरस्टैंड करने से पहले लाइक जरूर कर दीजिए, शेयर जरूर कर दीजिए, और जितनी भी क्लासेस हैं सभी का लिंक डिस्क्रिप्शन में गिवन है, आप उनको जाकर देख सकते हैं। चलिए, सो स्टार्ट करने से पहले अगर अब तक आपने मेरी अनअकैडमी की प्रोफाइल को फॉलो नहीं किया है तो उसको फॉलो कर दीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में गिवन है। अनअकैडमी पर आपके लिए कुछ स्पेशल क्लासेस अरेंज की जाती हैं जो कि बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट हैं। जैसे फर्स्ट जैन टू ट्वेल्थ जैन ये हमारा टाइम पीरियड चल रहा है जिसमें हम company accounts full fledge complete करने वाले हैं। कंपनी Accounts में इशू ऑफ शेयर्स और इशू ऑफ डिबेंचर्स हैं। टाइमिंग आपके सामने है 7:45 टू 8:45 पीएम। इस टाइम पीरियड में आप हमें लाइव ज्वाइन कर सकते हो, अपने डाउट्स डिस्कस कर सकते हो और चैप्टर को डिटेल में अंडरस्टैंड कर सकते हो। प्रोफाइल का लिंक डिस्क्रिप्शन में गिवन है। इसके साथ साथ ही हमारी प्लस क्लासेस भी वहां पर अवेलेबल हैं। जो स्टूडेंट्स प्लस क्लासेस में इनरोल कर चुके हैं उनके लिए बेनिफिट है कि वो पूरा सिलेबस हमारे साथ कंप्लीट कर सकते हैं, accounts, economics, business, maths, English, जो भी आपके सब्जेक्ट्स हैं। तो प्लस क्लासेस में micro economics, sorry macro economics आपकी स्टार्ट होगी। टाइमिंग होगा 6:30 टू 7:30 पीएम, मंडे टू फ्राइडे। और business studies की बात की जाए तो business studies का एक क्रैश कोर्स चल रहा है, 18 डेज में पूरा सिलेबस जितना भी है वो सारा कंप्लीट करवाया जाएगा। तो सैटरडे संडेज की class होती है 6:30 टू 7:30 पीएम। तो स्पेशल क्लासेस जो कि आपके लिए फ्री प्लेटफॉर्म है, आप उसको ज्वाइन कर सकते हो। और उसको ज्वाइन करने के लिए बस आपको एक कोड इंसर्ट करना होगा और वो कोड है jolly लाइव। तो ये आप कोड यूज कर सकते हो हमारी जो स्पेशल क्लासेस हैं जो कि बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट हैं उनको ज्वाइन करने के लिए। और अगर आप हमारी प्लस क्लासेस को भी ज्वाइन करना चाहते हो तो सबसे पहले आपको बता दें कि अनअकैडमी जो कि इंडिया का largest growing online learning platform है, वहां पर आपको इतने सारे बेनिफिट्स मिलते हैं जो कि आपको पर्सनल ट्यूशन सेंटर्स पे नहीं मिल सकते।
आपको लाइव क्लासेस दी जाएंगी रेगुलर डेली बेसिस के ऊपर, और जितनी भी क्लासेस होंगी, जितने भी एडुकेटर्स होंगे, उनकी अनलिमिटेड एक्सेस मिलेगी आपको। वहां पर बहुत सारे एडुकेटर्स हैं जो कि इंडिया के टॉप क्वालिफाइड एडुकेटर्स हैं, उनसे पढ़ने का मौका मिलेगा और आपका सिलेबस तो सारा कंप्लीट हो ही जाएगा। रेगुलर डाउट क्लियरिंग सेशंस भी होंगे, लाइव टेस्ट भी कंडक्ट किया जाएगा ताकि आपको आपकी परफॉर्मेंस के बारे में पता चलता रहे। देन स्टडी मटेरियल आपको पीडीएफ फॉर्म में मिल जाएगा जो कि हर एक स्टूडेंट को चाहिए होता है रिवीजन करने के लिए, प्रैक्टिस करने के लिए। उसके बाद आंसर राइटिंग सेशंस आपके लिए अरेंज किए जाएंगे, यानी एग्जाम्स में कैसे प्रेजेंटेशन करनी है वो भी आपको यहां पर बताया जाएगा और पर्सनल गाइडेंस भी दी जाएगी आपको। और जो सब्जेक्टिव टेस्ट हैं वो भी स्टार्ट हो चुके हैं। नाइन्थ जनवरी से जो सब्जेक्टिव टेस्ट है वो स्टार्ट होने वाले हैं, यानी अगर आप प्लस सब्सक्रिप्शन ले चुके हो तो आप रिटन एग्जाम भी दे सकते हो, रिटन एग्जाम अपनी प्रैक्टिस कर सकते हो। और इंडिया के जो टॉप एडुकेटर्स हैं वो आपकी आंसर शीट चेक करेंगे, जहां पर मिस्टेक होगी वहां पर आपको करेक्ट भी करेंगे। अगर हम बात करें प्लस सब्सक्रिप्शन के प्राइजेस के बारे में, तो ये आपके पास प्राइस स्लॉट अवेलेबल है class 11th एंड class 12th के लिए। तो आप ट्राई करिए कि थ्री मंथ्स का सब्सक्रिप्शन प्लान आप परचेज कर लीजिए और सिक्स मंथ्स, थ्री और सिक्स मंथ्स आपके लिए बेनिफिशियल होगा। आप अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग प्लस सब्सक्रिप्शन एक्वायर कर सकते हो और एट दैट टाइम आप ये कोड यूज कर लेना तो आपको टेन परसेंट डिस्काउंट भी मिल जाएगा। चलिए, सो अब हम आ जाते हैं अपने फर्स्ट Basic Concept के ऊपर। भाई Cash Flow Statement होता क्या है? देखिए सिंपल सी बात है, सबसे पहले हम इसकी इंट्रोडक्शन करेंगे। 11th class में हमने फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स की थी। यस, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स। वो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स जब हम प्रिपेयर कर रहे थे तो उसमें हमें ट्रेडिंग अकाउंट आता था, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट आता था और बैलेंस शीट आती थी। इन तीनों Accounts को प्रिपेयर करने के बाद क्या हमें यह जानकारी मिलती थी कि business में Cash कितना आया और Cash कितना गया? सिंपल है, ये जितने भी Accounts हम प्रिपेयर करते थे फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में, उसमें हमें सिर्फ इतना ही पता लग पाता था कि business का प्रॉफिट कितना हुआ, ग्रॉस प्रॉफिट कितना है, नेट प्रॉफिट कितना है, या फिर business की पोजीशन क्या है। देखिए सिंपल, जो भी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स हम प्रिपेयर करते थे उसमें पहली चीज हमारे पास क्या आती थी? ट्रेडिंग अकाउंट।
अच्छा, ये जो ट्रेडिंग अकाउंट होता था, क्या इससे हमें ये पता चल पाता था कि Cash कितना आया और कितना गया? नहीं, ट्रेडिंग अकाउंट से तो हमें सिर्फ इतना पता चलता था कि business को ग्रॉस प्रॉफिट हुआ या ग्रॉस लॉस, यानी business का जो मेन ऑपरेशन है वो कंडक्ट करने पर business को प्रॉफिट हुआ या लॉस हुआ, बस इतना पता चलता था। सेकेंड हम प्रिपेयर करते थे प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, और प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट से भी हमें Cash के बारे में ज्यादा कोई इंफॉर्मेशन नहीं पता चल पाती थी। हमें सिर्फ इतना पता चलता था कि ओवरऑल business कंडक्ट करने में business को कितना प्रॉफिट हुआ या कितना नुकसान हुआ, इतना ही तो पता चलता था, यानी नेट प्रॉफिट या फिर नेट लॉस। इससे भी हमें Cash के बारे में ज्यादा कोई इंफॉर्मेशन नहीं मिलती थी। देन थर्ड नंबर पे हमारे पास आता है बैलेंस शीट। बैलेंस शीट की अगर बात की जाए तो ये पोजीशन Statement होती है जिससे हमें business की एसेट्स और लायबिलिटीज के बारे में पता चलता है। एसेट्स में एक एसेट Cash भी होती है, यानी बैलेंस शीट से हमें Cash का बैलेंस जरूर पता चल जाता है, लेकिन इन डेप्थ नॉलेज हमें नहीं मिल पाती। हमें ये नहीं पता चलता कि Cash कितना आया और Cash कितना गया, कहां से आया और कहां गया, कितना आया कितना गया, कहां से जनरेट हुआ, उसका सोर्स क्या है और कहां हमने यूज किया पेमेंट करने के लिए, वो नहीं पता चल पाता। यानी ये तीनों फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स एक business ऑर्गेनाइजेशन के लिए यूजलेस हैं अगर उनको ये आइडेंटिफाई करना है कि business का Cash सोर्स क्या है और Cash की एप्लीकेशन क्या है। सो, यही हम आपको इंट्रोडक्शन में बताने की कोशिश कर रहे हैं कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स जो हम प्रिपेयर करते थे उससे तो हमें नहीं पता चल पाया कि Cash कहां से आया और Cash कहां गया। सो, इसीलिए अब हमें एक फाइनेंशियल Statement में एक और पार्ट ऐड करना पड़ेगा, वो है Cash Flow Statement. Statement word समझते हो ना, एक ब्रीफ समरी, तो ये वही है Cash Flow Statement. यानी Cash Flow Statement भी फाइनेंशियल Statement का ही एक पार्ट है, एक हिस्सा है, जो कि प्रिपेयर किया जाता है प्रॉफिट एंड लॉस और बैलेंस शीट के बाद, which is prepared after profit and loss and balance sheet.
एक ऑर्गेनाइजेशन जिसको ये फाइंड आउट करना है कि उसका सोर्स ऑफ इनकम क्या है, पैसा कहां से आ रहा है, पैसा कहां जा रहा है, उसके लिए ट्रेडिंग, प्रॉफिट एंड लॉस और बैलेंस शीट यूजलेस है। इसीलिए एक और Statement हमें ऐड करनी पड़ी, that is Cash Flow Statement. So दोनों ही Statement जो है वो ऐसे इंफॉर्मेशन प्रोवाइड नहीं करती थी, Cash का इनफ्लो कितना है और Cash का आउटफ्लो कितना है, ये नहीं पता चल पाता था। तो इसीलिए Cash Flow Statement प्रिपेयर की गई। यानी इन शॉर्ट हम ये कह सकते हैं कि Cash Flow Statement जो है ना वो फाइनेंशियल Statement का ही एक पार्ट है, एक्स्ट्रा प्रिपेयर किया जाता है Cash का इनफ्लो और आउटफ्लो फाइंड आउट करने के लिए, यानी business में Cash कितना आया और Cash कितना गया ये फाइंड आउट करने के लिए। अच्छा, ये तो हमने इंट्रोडक्शन समझ लिया कि Cash Flow Statement हमने बनाना क्यों था, होता क्या है ये भी देख लेते हैं। मीनिंग देखिए, Cash Flow Statement अभी मैंने आपको बताया ये एक फाइनेंशियल Statement है, फाइनेंशियल Statement का पार्ट है। ट्रेडिंग, प्रॉफिट एंड लॉस और बैलेंस शीट से इंफॉर्मेशन तो मिल नहीं पाती, इसीलिए इनके बाद Cash Flow Statement बनाया जाता है। तो it is a part of financial Statement which shows the inflow and outflow of cash, which shows the inflow and outflow of cash, जो हमें ये बताती है कि भाई Cash कितना आया और Cash कितना गया। Inflow and outflow of cash during a particular accounting period. ये लाइन सबसे इंपॉर्टेंट है क्योंकि Cash बुक को अगर डिफरेंस करना है आपने Statement से, Cash बुक को अगर Cash Flow Statement से डिफरेंस करना है तो ये मेन लाइन है, क्योंकि आपको तो पता है 11th में आप Cash बुक बनाते थे एक पर्टिकुलर पीरियड के लिए, लेकिन वो पीरियड कौन सा होता था? पर मंथ, एवरी मंथ बनाते थे, हर महीने आपको Cash के बारे में जानकारी चाहिए होती थी। लेकिन अगर आपको ओवरऑल जानकारी चाहिए, पैसा कहां से आया, कितना आया, कब आया, कहां जा रहा है, किसको पेमेंट कर रहे हैं, तब फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को आप यूज करोगे, यानी this Statement Cash Flow Statement use की जाएगी। तो सिंपल है, Cash Flow Statement एक Statement है जो कि प्रॉफिट एंड लॉस और बैलेंस शीट के बाद प्रिपेयर की जाती है, जिससे हमें यह पता चलता है कि एक business का Cash इनफ्लो कितना है और Cash आउटफ्लो कितना है during a particular accounting period, जो कि नॉर्मली 12 मंथ्स का होता है, एक साल का होता है। तो इसको क्लब कर दो, it is a Statement which shows, which provides information regarding inflow and outflow of cash during an accounting period. तो Cash Flow Statement एक ऐसी Statement है जिसके थ्रू हमें यह पता चलता है कि भाई business का इनफ्लो कितना है और आउटफ्लो कितना है during a particular accounting period. Cash Flow Statement का मीनिंग हो गया, होता क्या है ये भी पता चल गया, लेकिन Cash Flow Statement को हम कैटेगराइज कैसे करते हैं, कैसे इसको डिवाइड करते हैं? देखिए सिंपल है, कैश बुक हम प्रिपेयर करते हैं पीरियोडिक बेसिस के ऊपर, जो कि पर मंथ हो सकता है। Cash Flow Statement हम ओवर द पीरियड प्रिपेयर करते हैं कंप्लीट अकाउंटिंग पीरियड के लिए। तो इसीलिए हमें जितनी भी ट्रांजैक्शंस हैं उनको डिवाइड करना होगा। business में जितनी भी ट्रांजैक्शंस परफॉर्म की जाती हैं उसको हम बेसिकली थ्री कैटेगरीज में डिवाइड कर सकते हैं। First is operating activity, second is investing activity and third is financing activity. कोई भी business ऑर्गेनाइजेशन हो उसमें ये तीन एक्टिविटीज ही मेन परफॉर्म की जाती हैं। तो अब हमें Cash Flow Statement को भी इन्हीं तीन हिस्सों में बांटना है। हमें ये आइडेंटिफाई करना है कि business की Operating Activity कौन सी है, Operating Activity से Cash आया कितना और Cash गया कितना, यानी Operating Activity का इनफ्लो कितना है और आउटफ्लो कितना है, ये हमें फाइंड आउट करना पड़ेगा। सिमिलरली business की Investing Activities भी होती होंगी, क्योंकि पैसा कहीं ना कहीं तो इन्वेस्ट करना पड़ेगा ना, तभी तो business चलेगा। तो Investing Activities में से पैसा कितना आया और पैसा कितना गया, ये सेकंड कैटेगरी होगी, यानी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में से Cash Flow Statement को हम तीन हिस्सों में बांट सकते हैं, जिसमें से पहला हिस्सा Operating Activity कहलाता है, सिंपल। दूसरा हिस्सा Investing Activity कहलाता है। तो इसमें भी हमें यही फाइंड आउट करना होगा ना कि इनफ्लो कितना है और आउटफ्लो कितना है। लास्ट में Cash Flow Statement का तीसरा हिस्सा क्या आता है, Financing Activity. भाई business को ऑपरेट करने के लिए फाइनेंस तो चाहिए, चाहे वो खुद का पैसा लगाए चाहे उधार लेकर पैसा लगाए, पैसा तो चाहिए ना। तो Financing Activity से भी हम Cash Flow फाइंड आउट कर सकते हैं, उसमें भी सेम यही कैटेगरीज होंगी, फाइनेंस में से पैसा आया कितना और गया कितना।
इनफ्लो एंड आउटफ्लो। तो भाई अब यही तीन मेन कैटेगरीज हैं जिसके थ्रू हमें Cash Flow Statement प्रिपेयर करनी है। Operating activity, investing activity, financing activity. इसके रिगार्डिंग एमसीक्यू आप एग्जाम में एक्सपेक्ट कर सकते हो, क्योंकि ज्यादातर जो क्वेश्चंस हैं अब वो एमसीक्यूज वाले ही आने वाले हैं, है ना। तो देखते हैं सबसे पहले Operating Activity होता क्या है। देखिए, Cash Flow Statement को आप तीन हिस्सों में डिवाइड करोगे तभी Cash Flow Statement बना पाओगे। अब एग्जाम में तो आपको सारी ही एक्टिविटीज एक साथ दी होंगी, तो उसमें से आपको छांटी करनी होगी ना, छांटना होगा, निकालना होगा कौन सी ऑपरेटिंग वाली है जिसको आप उठाकर ऑपरेटिंग में डालोगे, कौन सी फाइनेंसिंग वाली है उसको फाइनेंसिंग में डालोगे, और कौन सी इन्वेस्टिंग वाली है तभी उसको इन्वेस्टिंग में डालोगे ना। मतलब आपको पहले आइडेंटिफाई करना होगा कि कौन सी एक्टिविटी किससे रिलेटेड है, वो फाइनेंसिंग है, इन्वेस्टिंग है या ऑपरेटिंग है। तो आज हम यही करने वाले हैं और अंडरस्टैंड करने वाले हैं कि ऑपरेटिंग, इन्वेस्टिंग और फाइनेंसिंग कौन सी एक्टिविटीज होती हैं, कैसे उनको कैटेगराइज किया जाए, कैसे पता लगाया जाए और कैसे उनको राइट डाउन किया जाए। तो चलिए देखते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट एक्टिविटी आपके सामने है, Operating Activity. भाई Operating Activity होता क्या है, इसके नेम से ही पता चल रहा है। Operating Activity मतलब ऐसी एक्टिविटी जो एक business को परफॉर्म करनी पड़ती है ये शो करने के लिए कि हमारा business ऑपरेट कर रहा है। नहीं, नहीं तो वो शटडाउन माना जाएगा ना, ये मान लिया जाएगा कि वो business बंद है। तो Operating Activity इसके नेम से पता चल रहा है, ऐसी एक्टिविटी जो एक business परफॉर्म करता है अपने business को रन करने के लिए, ऑपरेट करने के लिए, नहीं तो business तो बंद माना जाएगा। फॉर एग्जाम्पल, आपका क्लॉक मैन्युफैक्चरिंग का business है। भाई क्लॉक मैन्युफैक्चर करने के लिए आपको मेन ऑपरेशंस क्या परफॉर्म करने पड़ेंगे, वही आपकी Operating Activity कहलाएगा। आपको क्लॉक मैन्युफैक्चर करने के लिए उसका रॉ मटेरियल परचेज करना होगा, जितना भी है। रॉ मटेरियल परचेज करने के बाद आपको उसको कन्वर्ट करना होगा फिनिश गुड्स में। तो कन्वर्जन करने के लिए आपको वेजेस, सैलरीज पे करनी होंगी, हो सकता है कमीशन भी देनी हो। देन इसके बाद जब वो फिनिश गुड्स बन जाएँगी तो उसको मार्केट में सेल भी करना होगा, क्योंकि यही तो आपका मेन ऑपरेशन है ना। जिस प्रोडक्ट में आप डील कर रहे हो जिस प्रोडक्ट में आप डील कर रहे हो उस प्रोडक्ट को ऑपरेट करने के लिए, मैन्युफैक्चर करने के लिए, उसकी ट्रेडिंग करने के लिए जितनी भी एक्टिविटीज आप परफॉर्म करते हो बिगिनिंग से लेकर लास्ट तक, वो आपकी Operating Activity है। इससे easy कोई नहीं बताएगा Operating Activity क्या होती है। भाई जिस प्रोडक्ट में आप डील कर रहे हो ना, जिस भी प्रोडक्ट में आप डील कर रहे हो, उस प्रोडक्ट को मैन्युफैक्चर करने के लिए, मान लो मैन्युफैक्चर नहीं कर रहे तो ट्रेडिंग कर रहे होगे, बाइंग एंड सेलिंग कर रहे होगे, मैन्युफैक्चर नहीं कर रहे तो, तो ट्रेडिंग करने के लिए जो भी एक्टिविटी आप परफॉर्म करोगे वो Operating Activity है। यानी इन शॉर्ट ये business की मेन रेवेन्यू जनरेटिंग एक्टिविटीज हैं। कोई भी बंदा business क्यों करता है? पैसा कमाने के लिए, रेवेन्यू अर्न करने के लिए। रेवेन्यू अर्न करने के लिए आपका कोई एक business तो होगा ना। फॉर एग्जाम्पल क्लॉक मैन्युफैक्चर करने के लिए, या फिर फॉर एग्जाम्पल सर्विसेज प्रोवाइड करने के लिए। जो भी आपका business है, मान लीजिए पेन मैन्युफैक्चर करने के लिए आपका business है, ये पेन आप बनाते हो, तो भाई ये पेन बनाने के लिए जो भी एक्टिविटीज आप परफॉर्म करोगे वो आपकी Operating Activity है। बस इतना याद रखना कि आपका business जो है उसी में आपको वो सारी एक्टिविटीज फाइंड आउट करनी है। So in short Operating Activity किसी भी business की वो एक्टिविटीज होती हैं जिस पर्पस के लिए एक business एग्जिस्ट कर रहा है। मेरा business एग्जिस्ट कर रहा है क्लोक को मैन्युफैक्चर करके, कन्वर्ट करके फिनिश गुड्स में सेल करना। तो भाई मेरी जितनी भी एक्टिविटीज इस प्रोसीजर को परफॉर्म करने के लिए की जाएँगी, परफॉर्म की जाएँगी, वो मेरी Operating Activity है। और इन्हीं एक्टिविटीज को परफॉर्म करके मैं अपना सोर्स ऑफ रेवेन्यू जनरेट करूँगा। सिंपल। आइए देखिए, Operating Activities मेजरली वो एक्टिविटीज होती हैं जो एक business के रेवेन्यू जनरेटिंग एक्टिविटीज कहलाती हैं। जैसे क्लोक मैन्युफैक्चरिंग करना, ये मेरा धंधा है, ये मेरा business है, तो यही तो मेरा रेवेन्यू होगा ना, इसी से तो मेरा सोर्स ऑफ रेवेन्यू जनरेट होगा। इसमें वो सारी एक्टिविटीज काउंट की जाती हैं जो business को ऑपरेट करने के लिए परफॉर्म करना अति आवश्यक है, बहुत ज्यादा जरूरी है। अगर वो परफॉर्म नहीं की जाएँगी तो ये माना जाएगा कि business आपका बंद है। सिंपल सी बात है। तो all those activities which are directly related to the main activity of the business is called as operating activity. भाई वो सारी एक्टिविटीज जो business परफॉर्म करता है अपने business को रन करने के लिए, ऑपरेट करने के लिए, वो आपकी Operating Activities कहलाती हैं।
अब इसमें अगर मैं बताऊं कि भाई business तो अलग-अलग तरह के हो सकते हैं, हो सकता है किसी का business हो फाइनेंसिंग का, उधार देना और उधार लेना। तो भाई यहां पर मैं राइट डाउन कर देता हूं। देखिए मान लीजिए आपका business है बैंकिंग का, यानी आपका खुद का बैंक है, तो उसमें तो आप सर्विसेज दे रहे होंगे, मैन्युफैक्चर तो कुछ कर नहीं रहे, तो आपकी सर्विसेज ही आपका क्या है, Operating Activity. जैसे फॉर एग्जांपल बैंक जो है वो क्या प्रोवाइड करता है, डिफरेंट डिफरेंट सर्विसेज प्रोवाइड करता है अपने कस्टमर्स को। उसके बाद वो डिपॉजिट्स भी एक्सेप्ट करता है और वो लोन भी ग्रांट करता है। इसका मतलब फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट के लिए उसकी Operating Activity थोड़ा सा चेंज हो जाती है। जैसे आपका बैंक है, आपने किसी को उधार दिया, वो आपका business है, यही तो आपका ऑपरेशन है। अगर ये परफॉर्म नहीं करोगे तो बैंक बैंक थोड़ी कहलाएगा। तो इसका मतलब ये एक्टिविटीज जो एक बैंक परफॉर्म कर रहा है वो उसके लिए Operating Activities बन जाएंगी, सिंपल। सो एग्जाम्पल से हम अंडरस्टैंड करते हैं। For example computer manufacturing company, manufacturing computers, एक कंप्यूटर मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है जो कि कंप्यूटर्स बना रही है। तो for them their main revenue generating activities will be manufacturing computer and selling them. जैसे मैंने क्लोक की एग्जांपल दी, इन्होंने यहां पर कंप्यूटर की एग्जांपल दे दी। मान लो कि आपका कंप्यूटर मैन्युफैक्चरिंग का business है, तो कंप्यूटर मैन्युफैक्चर करने के लिए जो भी आप एक्टिविटीज परफॉर्म करोगे, उसको सेल करने के लिए जो भी एक्टिविटीज आप परफॉर्म करोगे वो आपकी Operating Activity है। इसके बिना आपका business ऑपरेटिंग माना ही नहीं जाएगा। यानी इन एक्टिविटीज को परफॉर्म करने के टाइम पर जो भी आपका Cash आउटफ्लो हो रहा है, जो भी आपका Cash इनफ्लो हो रहा है, यानी जो भी Cash आ रहा है और जो भी Cash जा रहा है, वो कौन सी कैटेगरी में आएगा? Operating Activity में। आपको Cash Flow Statement बनानी है ना, पूरा ब्रीफ में समरी प्रेजेंट करनी है, जिसमें पहला आपको क्या फाइंड आउट करना है, Operating Activity. तो आपको पता रहना चाहिए ना कौन सी एक्टिविटी ऑपरेटिंग है कौन सी नहीं है, तभी तो आप उसको रिकॉर्ड कर पाओगे। एक और example, a bank giving loan and accepting deposits, purchases securities to resell them. अच्छा, एक बैंक है, अब ये फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट की एग्जांपल है, ये एक फाइनेंशियल कंपनी की एग्जांपल है।
और ये किसकी एग्जांपल है? नॉन फाइनेंशियल कंपनी। चलिए, तो फाइनेंसिंग कंपनी में हमने बोला कि एक बैंक है जिसका मेन काम है डिपॉजिट्स एक्सेप्ट करना और लोन प्रोवाइड करना। उसने परचेज की सिक्योरिटीज फर्दर रीसेल करने के लिए, तो भाई ये उसका मेन रेवेन्यू जनरेटिंग एक्टिविटी है ना। In this case the main revenue generating activity will be accepting deposits and granting loans. तो ये उसका मेन Operating Activity है, ये Operating Activity कहलाएगी। तो इतना आपको अंडरस्टैंड करना होगा। तो ये है हमारे पास cash flow from operating activities का पूरा डिस्क्रिप्शन। Operating Activities क्या होती हैं पता चल गया। Operating Activity से या तो Cash आएगा या तो Cash जाएगा, दोनों में से एक चीज तो होगी ना। या फिर नो Cash Flow भी हो सकता है। कुछ ऐसी एक्टिविटीज होती हैं जिससे Cash ना ही इनफ्लो होता है ना ही आउटफ्लो होता है। तो पहले इनफ्लो की बात कर लेते हैं नॉन फाइनेंशियल कंपनी के लिए, यानी मैन्युफैक्चरिंग कंपनी हो सकती है या ट्रेडिंग कंपनी हो सकती है। उन कंपनीज के लिए पैसा आता कहां से है, वो कहां से पैसा जनरेट करती हैं? पहला, अपने प्रोडक्ट्स को सेल करके। अपने प्रोडक्ट सेल करेंगे, बदले में पैसा मिलेगा। Second, cash receive from trade receivable. अब कई बार उधार पे भी सामान बेचना पड़ता है। अगर आप उधार पे, क्रेडिट पे प्रोडक्ट सेल करते हो तो आपको फ्यूचर में जो पेमेंट मिलेगी वो भी तो आपकी Operating Activity ही कहलाएगी ना। देन रॉयल्टी, कमीशन, ये भी अगर आपको रिसीव हो रहा है तो क्या कहलाएगा? इनफ्लो Operating Activity से। इनकम टैक्स रिफंड, अब कई बार आप ज्यादा टैक्स पे कर देते हो तो गवर्नमेंट की तरफ से आपको टैक्स रिफंड आ जाता है। अगर वो Operating Activity से रिलेटेड है तो वो इनफ्लो Operating Activity का ही माना जाएगा। देन आउटफ्लो की अगर बात की जाए तो पैसा कहां पर पेमेंट करनी होती है, कहां से Cash आउटफ्लो होती है? परचेज करने पर। भाई अगर आप मैन्युफैक्चरिंग हो तो रॉ मटेरियल परचेज करोगे, और अगर आप ट्रेडिंग business हो तो बना बनाया रेडीमेड प्रोडक्ट परचेज तो करोगे ना, तभी तो बेच पाओगे। तो परचेज करने पर होगा outflow. Payment to trade payable, अब कई बार आप भी तो उधार पे प्रोडक्ट परचेज कर सकते हो ना। अगर आपने उधार पे प्रोडक्ट परचेज किया तो फ्यूचर में पेमेंट करनी पड़ेगी, तो ये भी तो आउटफ्लो हुआ ना। अब ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस, भाई business को ऑपरेट करने के लिए आपको बहुत सारे एक्सपेंसेस बियर करने होते हैं। सैलरी देनी है, वेजेस देनी है, ऑफिस एक्सपेंसेस देने हैं, इलेक्ट्रिसिटी बिल पे करने हैं, तो ये भी इसी में आएगा ऑपरेशंस।
देन इनकम टैक्स पेड, आपने टैक्स पे किया आपकी इनकम के ऊपर, इनकम कौन सी थी? ऑपरेटिंग वाली ना, तो टैक्स देना पड़ेगा, आउटफ्लो होगा Cash का। ये था नॉर्मल कंपनी के लिए। अगर हम बात करें फाइनेंशियल कंपनी के लिए, तो इसके लिए इनफ्लो कहां से होगा, Cash कहां से जनरेट होगा? सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए ना, फाइनेंशियल कंपनी का मेन काम क्या होता है। भाई इसका मेन काम होता है मार्केट से पैसा उठाना, उधार पर पैसा देना, इंटरेस्ट रिसीव करना और पैसे भी बाद में वापस करना। फॉर एग्जाम्पल, मैं एक फाइनेंशियल कंपनी हूं, आपको मैंने उधार दिया, ये मेरा ऑपरेशनल एक्टिविटी है। बाद में मैं आपसे पैसे वापस भी मांगूंगा विद इंटरेस्ट, ये भी मेरी ऑपरेशनल एक्टिविटी है। चलिए, सो इनफ्लो कहां से होगा? Receipt of interest and dividend. तो मैंने आपको उधार दिया था ना, उसके ऊपर जो भी मेरे को इंटरेस्ट या डिविडेंड मिलेगा वो मेरा इनफ्लो है, इनकम है। सेल ऑफ सिक्योरिटीज, मान लो कि मैंने शेयर्स बेचे आपको, वो मेरा business है, मैं इसी के लिए तो मार्केट में एग्जिस्ट कर रहा हूं। शेयर्स को मार्केट से परचेज करना और उनको रीसेल कर देना। तो अगर मैं रीसेल करूंगा तो मेरे को पैसा मिलेगा, आप शेयर्स परचेज करोगे मेरे को पैसा मिलेगा, इनफ्लो है। आउटफ्लो कहां से होता है? पेमेंट ऑफ इंटरेस्ट। अब कई बार फाइनेंशियल कंपनीज को इंटरेस्ट देना पड़ता है, जैसे बैंकिंग की बात की जाए, आपने जो भी पैसा बैंक में डिपॉजिट करवाया है, बैंक उसके ऊपर आपको इंटरेस्ट देता है ना, वो उसका आउटफ्लो है। Payment for purchase of securities, भाई जब मैं मार्केट से शेयर्स परचेज करके आपको बेच रहा था तो पहले मैंने परचेज भी तो किया होगा, तभी आपको बेचा ना शेयर, तो परचेज करने पर मेरा आउटफ्लो होगा, सिंपल। तो ये एक फाइनेंशियल कंपनी के लिए क्या है? Operating activity. एग्जाम में ऐसे ही एमसीक्यूज आएंगे जिसमें आपको सिंपल एग्जांपल देकर पूछ लिया जाएगा, बताओ ये कौन सी एक्टिविटी है। हम भी प्रैक्टिस करते हैं, आ जाइए। फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, प्रैक्टिस करते हैं। Classify the following transaction as operating activity for a financing company and non financing company. ठीक है, आपको क्वेश्चन में पूछ रहे हैं कि भाई ये कैटेगरीज आपको दी गई हैं, क्वेश्चन में आपको ए से लेकर एच तक सारी इंफॉर्मेशन गिवन है। इस इंफॉर्मेशन को यूज करते हुए आपने बताना है कि फाइनेंसिंग कंपनी के लिए और नॉन फाइनेंसिंग कंपनी के लिए Operating Activity कौन सी होगी। तो पहले हम ऐसा करते हैं, नॉन फाइनेंसिंग कंपनी के लिए ढूंढते हैं।
तो non financing company, non financing company मतलब नॉर्मल कंपनी जो प्रोडक्ट्स को मैन्युफैक्चर करके सेल करती है, अ, या फिर ट्रेडिंग करती है, वो पहले खरीदती है रेडीमेड प्रोडक्ट, फिर मार्केट में सेल कर देती है। उसके लिए Operating Activity कौन सी होगी? अब माइंड में इतना याद रखना, Operating Activity business की वो एक्टिविटी होती है जिसको परफॉर्म किया जाता है business को ऑपरेट करने के लिए, रन करने के लिए, और जो business की मेन रेवेन्यू सोर्स होती है। पहली एग्जांपल आपके सामने, purchase of shares on a stock exchange. भाई शेयर्स को परचेज करना एक मैन्युफैक्चरिंग कंपनी का Operating Activity हो सकता है क्या? नहीं, उसका तो मेन एक्टिविटी होगा ना रॉ मटेरियल को परचेज करना या रेडीमेड प्रोडक्ट्स को परचेज करना, कन्वर्ट करना उसको वेजेस और सैलरीज पे करके फिर उसको मार्केट में सेल कर देना, मतलब पहली तो नहीं है। Second, cash paid against service tax. भाई मैन्युफैक्चरिंग करने के टाइम पर या फिर ट्रेडिंग करने के टाइम पर बहुत सारी सर्विसेज हमें कंज्यूम करनी होती हैं, जैसे टेलीकम्युनिकेशन की सर्विसेज, इंटरनेट सर्विसेज, तो उसके लिए सर्विस टैक्स हमें देना पड़ेगा, यानी ये business की मेन Operating Activity है। तो नॉन फाइनेंसिंग कंपनी के लिए जो बी ऑप्शन है वो क्या है? Operating Activity. और इससे Cash आ रहा है कि Cash जा रहा है वो भी हम बता सकते हैं, Cash पेड यानी आउटफ्लो है। Next, dividend paid on shares. Shares वैसे भी नहीं डील किए जाते नॉन फाइनेंसिंग कंपनी में, तो इसको तो छोड़ ही दो। लोन टेकन, एक नॉन फाइनेंसिंग कंपनी लोन ले सकती है, लेकिन ये तो फिर उसका फाइनेंस में हो गया ना, business को ऑपरेट करने के लिए फाइनेंस चाहिए, तो ये तो Financing Activity हो गई, हमें तो ऑपरेटिंग ढूंढनी है, तो ये भी नहीं है। E option, cash sales of goods. भाई अगर आप Cash के बदले में अपने प्रोडक्ट्स बेच रहे हो तो यही तो आपका मेन ऑपरेशन है ना, तो ये आएगा, ये आपका Operating Activity कहलाएगा, option E. Next, loans given, उधार देना नॉन फाइनेंसिंग का काम नहीं है, भूल जाओ इसको। इंटरेस्ट पेड ऑन बोरोइंग्स, उधार लिया तो उसके ऊपर इंटरेस्ट देना पड़ेगा, ठीक है, लेकिन ऑपरेटिंग तो नहीं है ना ये, मेन ऑपरेशनल एक्टिविटी तो प्रोडक्ट को परचेज करना और सेल करने से, तो ये भी नहीं है। Next, cash received from debtor. भाई हो सकता है आपने उधार पे प्रोडक्ट बेचा हो तो अब पैसा मिल रहा है, cash received from debtor. Debtor कौन होते हैं पता है आपको, वो सभी पर्सन्स जिससे आपने पैसा रिसीव करना है।
तो आपने उधार पे सेल किया, अब पैसा आपको मिल रहा है, इनफ्लो हो रहा है, Operating Activity कहलाएगा, एच। सिंपल है। ऐसे ही अब हम फाइनेंसिंग कंपनी के लिए देख लेते हैं। वैसे फाइनेंसिंग कंपनी के लिए आपको पता चल गया होगा कि बाकी जितनी भी एक्टिविटीज बची हैं वो फाइनेंसिंग कंपनी के लिए ऑपरेटिंग है। जैसे फाइनेंसिंग कंपनी का मेन काम क्या होता है, मेन ऑपरेशन क्या होता है, फाइनेंस में डील करना, शेयर्स डिबेंचर्स में डील करना, उनको परचेज करना, फिर मार्केट में रीसेल करना, उधार पे पैसा देना, ये सभी होता है। तो पहली एक्टिविटी शेयर्स स्टॉक मार्केट से परचेज किए गए हैं, तो ये फाइनेंसिंग कंपनी के लिए Operating Activity है। और ये क्या है, इनफ्लो क्या आउटफ्लो? ऑब्वियसली अगर परचेज किया है तो outflow. Then dividend paid, dividend दिया है तो ये भी फाइनेंसिंग कंपनी के लिए होगा। डिविडेंड उन्होंने क्यों दिया होगा? डिविडेंड उन्होंने इसलिए दिया होगा ना क्योंकि उन्होंने शेयर्स परचेज या सेल किए, डिविडेंड इसलिए दिया होगा। नेक्स्ट, लोन्स टेकन, लोन लिया है तो लोन, अच्छा ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है, लोन्स टेकन, अगर एक फाइनेंसिंग कंपनी लोन लेती है तो भाई वो खुद फाइनेंसिंग कंपनी है, उसको खुद उधार लेना पड़ा, तो ये आपको ध्यान रखना है कि फाइनेंसिंग कंपनी के लिए Operating Activity नहीं होगी। तो इसको हम यहां से इरेज कर देते हैं, ये उसके लिए क्या कहलाएगी, फाइनेंसिंग, Financing Activity. ऐसे ही नेक्स्ट, लोन गिवन, अच्छा उधार देना, हाँ ये हो सकता है एक फाइनेंसिंग कंपनी के लिए फाइनेंसिंग, अ, Operating Activity, क्योंकि लोन देना तो उसका मेन काम है ना। इंटरेस्ट पेड ऑन बोरोइंग्स, अब उधार लिया है उसके ऊपर इंटरेस्ट देना पड़ेगा, तो ये तो नहीं हो सकता, ये फाइनेंसिंग कंपनी के लिए Financing Activity कहलाएगी, क्योंकि फाइनेंसिंग कंपनी को भी तो उधार की जरूरत पड़ती है ना, उधार लिया है वापस करना पड़ेगा, तो ये फाइनेंसिंग है। चलिए ऐसे ही अब हम आ जाते हैं Investing Activity के ऊपर। ये बहुत ही सिंपल है। देखिए कोई भी business है उसको कहीं ना कहीं तो अपना पैसा इन्वेस्ट करना होता है, तो Investing Activity बेसिकली वो एक्टिविटीज हैं जिसमें एक business अपना पैसा इन्वेस्ट कर रहा है।
बेसिकली वो अपना पैसा कहाँ इन्वेस्ट कर सकता है? फिक्स्ड एसेट्स को परचेज या सेल करने के लिए। तो Investing Activities business की वो एक्टिविटीज हैं जो कि सेल और परचेज से रिलेटेड होती हैं, यानी या तो फिक्स्ड एसेट्स को परचेज करना या फिर सेल करना। अगर वो परचेज करेंगे तो ऑब्वियसली Cash का आउटफ्लो होगा, यानी अगर वो पैसा इन्वेस्ट करेंगे तो Cash का आउटफ्लो होगा, और अगर वो अपनी एसेट्स को सेल करेंगे तो Cash का इनफ्लो होगा ना। कोई भी बंदा अगर अपनी फिक्स्ड एसेट्स बेच देगा तो पैसा रिसीव होगा, यानी नॉर्मल है ये। मेन Operating Activities होती हैं। इन्वेस्टिंग और फाइनेंसिंग बहुत ही easy है। Investing Activities business की वो एक्टिविटीज हैं जिसको एक business परफॉर्म करता है अपना पैसा इन्वेस्ट करने के लिए या फिर डिसइन्वेस्ट करने के लिए, पैसा लगाने के लिए या फिर पैसा निकालने के लिए, इनफ्लो और आउटफ्लो। सो ये उसके कुछ एग्जांपल्स हैं इनफ्लो और आउटफ्लो के रिगार्डिंग। अगर देखा जाए तो नॉर्मल बस आपको इतना ही याद रखना है, Investing Activities में फिक्स्ड एसेट्स ज़्यादा काउंट की जाती हैं। फिक्स्ड एसेट्स में हमारी मशीन, लैंड, बिल्डिंग टेंजिबल हो सकती है, इनटेंजिबल भी हो सकती है, गुडविल, कॉपीराइट, पेटेंट्स वो भी इन्वेस्टमेंट में ही आते हैं। शेयर्स और बॉन्ड्स और डिबेंचर्स भी हो सकते हैं। जैसे, आ, मैंने कहीं पर पैसा इन्वेस्ट करना है तो मैं शेयर्स परचेज कर सकता हूं, परचेज करूंगा तो Cash का आउटफ्लो होगा। तो Investing Activities में या तो टेंजिबल एसेट्स आती हैं लॉन्ग टर्म की, हमेशा याद रखना लॉन्ग टर्म की, या फिर इंटेंजिबल एसेट्स आती हैं, या फिर वो पेपर क्लेम्स भी हो सकते हैं, यानी शेयर्स और बॉन्ड्स भी हो सकते हैं, वहां पर भी पैसा इन्वेस्ट किया जा सकता है। सो इनफ्लो की अगर बात की जाए तो किसी भी कंपनी को इनफ्लो कब होगा? जब वो अपनी एसेट्स को बेच देंगे। तो फिक्स्ड एसेट्स को बेचना, इन्वेस्टमेंट्स को बेच देना, क्या होगा? इनफ्लो। या फिर जो पैसा आपने इन्वेस्ट किया उसके ऊपर आपको इंटरेस्ट मिल रहा हो, डिविडेंड मिल रहा हो। जैसे मैंने कहीं पर पैसा इन्वेस्ट किया शेयर्स के ऊपर तो मेरे को डिविडेंड मिलेगा ना, तो वो इनफ्लो है। कौन चीज का? Investing Activity का। तो जो भी आपको इंटरेस्ट मिलेगा, डिविडेंड रिसीव होगा, वो सब आपका इनफ्लो है। या फिर ये भी हो सकता है कि आपने अपना घर किराए पर दिया हो, रेंट पर, तो जो रेंट आपको मिलेगा वो भी आपका क्या है? इनफ्लो Investing Activity का।
आउटफ्लो कब होगा, Cash कब आपसे जुदा हो जाएगा? सिंपल, जब आप पैसा इन्वेस्ट करोगे कहीं पर, परचेज करोगे फिक्स्ड एसेट्स को, इन्वेस्टमेंट को, शेयर्स, डिबेंचर्स, बॉन्ड्स को, या फिर आप टैक्स पे करोगे। अब यहां पर आपने याद रखना है कि ये टैक्स पेमेंट किससे रिलेटेड है, Investing Activity से। जैसे कई बार क्या होता है, मान लो कि मैंने आपकी कंपनी के डिबेंचर्स परचेज किए, बदले में मेरे को तीन, चार या पांच साल के बाद आप पैसा वापस करोगे, इंटरेस्ट भी तो पे करोगे, तो इंटरेस्ट मेरे लिए इनकम है, इन्वेस्टमेंट इनकम है, और उस इनकम के ऊपर टैक्स भी देना होता है, गवर्नमेंट टैक्स चार्ज करती है। तो जो मेरे को इंटरेस्ट मिल रहा है डिबेंचर्स के ऊपर, उसके ऊपर मेरे को टैक्स देना होगा गवर्नमेंट को, तो वो कौन सा टैक्स है, Investing Activity से रिलेटेड है, तो वो Investing Activity में ही आएगा, ऑपरेटिंग में नहीं। तो ये पॉइंट याद रखना। तो टैक्स पे करना भी आपका आउटफ्लो होता है, वो इन्वेस्टिंग में तभी आएगा अगर वो इन्वेस्टिंग से रिलेटेड है, सिंपल। चलिए ये भी क्लियर है। अब Financing Activity को अंडरस्टैंड कर लेते हैं, फिर इसका एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन अंडरस्टैंड कर लेंगे। देखिए Financing Activity, नेम से पता चल रहा है ना, फाइनेंशियल एक्टिविटीज। ये कुछ ऐसी एक्टिविटीज हैं जो business परफॉर्म करता है business के फाइनेंस को अरेंज करने के लिए। भाई business, business बिना फाइनेंस के तो नहीं चल सकता ना, चाहे वो अपना खुद फाइनेंस अरेंज करे, अपनी खुद की कैपिटल, चाहे वो बोरो करे, उधार ले, फाइनेंस तो चाहिए। तो फाइनेंस से भी Cash का इनफ्लो और आउटफ्लो होता है। सिंपल है, अगर मेरी कंपनी को पैसा चाहिए, मैंने आपसे उधार ले लिया, आपने मेरे को दिया ना पैसा, इनफ्लो, पैसा आ रहा है। इसके ऑपोजिट कर दीजिए, मैंने आपसे लिया हुआ उधार पैसा आपको वापस कर दिया, चला गया पैसा, आउटफ्लो। तो जो भी एक्टिविटी business के फाइनेंस से रिलेटेड है, अमाउंट को अरेंज करने से रिलेटेड है और उसको रीपे करने से रिलेटेड है विद इंटरेस्ट, वो Financing Activity होगी। ये आपके सामने लिखा हुआ है, activities related to acquisition of finance and repayment of finance with interest is called as financing activities. तो business की वो सारी एक्टिविटीज जो फाइनेंस को अरेंज करने से या फिर रीपे करने से रिलेटेड है, वो Financing Activities होती हैं। इसमें इनफ्लो और आउटफ्लो दो ही चीजें हैं। इनफ्लो कब होगा? जब आप फाइनेंस एक्वायर करोगे, एक्विजिशन, उधार लिया, मैंने उधार लिया ना आपसे, तो वो इनफ्लो है। अगर आपको पैसा वापस कर दिया विद इंटरेस्ट तो वो क्या होगा? आउटफ्लो।
तो वीडियो अगर अच्छी लग रही है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए और अपने सभी फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिए। डेली की टाइमिंग आपको पता है 5 P M Monday to Friday, mission 95 plus, तो कॉन्टिन्यूसली हमें ज्वाइन करते रहिए। तो Financing Activities को अगर हम डिवाइड करना चाहें तो इनफ्लो और आउटफ्लो अभी बता दिया आपको। जब आप फाइनेंस एक्वायर करते हो तो वो इनफ्लो होगा। देख लीजिए, जैसे हमने हमारी कंपनी के शेयर्स इशू किए, मैंने आपको शेयर्स बेचे तो मेरे को तो पैसा मिलेगा ना, इनफ्लो। मैंने डिबेंचर्स इशू किए तो भी पैसा मिलेगा। मैंने बैंक से लॉन्ग टर्म का लोन लिया तो भी पैसा मिलेगा। बैंक ओवरड्राफ्ट या फिर Cash क्रेडिट, इससे भी पैसा मिलेगा। देन रीपेमेंट ऑफ लोन, जो लोन लिया था वो वापस कर दिया, outflow. Preference shares redemption, redemption मतलब होता है क्या होता है रिडेम्पशन का मतलब? रीपेमेंट। तो जो मैंने शेयर्स इशू किए थे अब उसके पैसे मैंने वापस कर दिए। Buy back of shares with dividend, shares आएगा। Buy back of shares, buy back of shares का मतलब होता है जब एक कंपनी अपने ही इशू किए हुए शेयर्स वापस परचेज कर लेती है तो पैसा आउटफ्लो होगा, outflow of cash. Then payment of interest, अब लोन लिया है तो विद इंटरेस्ट वापस भी तो करना पड़ेगा, तो पेमेंट जो वापस करी जाएगी वो क्या होगी? आउटफ्लो। इनकम टैक्स पेड, भाई इनकम टैक्स पेड ऑपरेटिंग में भी था, इन्वेस्टिंग में भी है, फाइनेंसिंग में भी है। तो यहां पर भी आपको ध्यान रखना होगा कि अगर आपका टैक्स Financing Activity से रिलेटेड है तो वो इस कैटेगरी के अंडर रिकॉर्ड किया जाएगा एज अ आउटफ्लो। तो ऑपरेटिंग, इन्वेस्टिंग और फाइनेंसिंग ये मेन एक्टिविटीज हैं जिसके अकॉर्डिंग आपको अपनी पूरी Cash Flow Statement प्रिपेयर करनी है। अब इसका थोड़ा कुछ प्रैक्टिकल अंडरस्टैंड कर लेते हैं। ये सेकंड प्रैक्टिकल हमारे पास है जिसमें हमें अब आइडेंटिफाई करना है कि कौन सी Operating Activity है और कौन सी Investing Activity है नॉर्मल business के लिए, यानी, अ, ट्रेडिंग या फिर मैन्युफैक्चरिंग business के लिए ऑपरेटिंग कौन सी है और इन्वेस्टिंग कौन सी है। एक एक को रीड करते हैं। जो ऑपरेटिंग होगी उसके आगे ओ लिख देंगे, जो इन्वेस्टिंग होगी उसके आगे आई लिख देंगे। चलिए मेरे साथ सॉल्व करिए अभी। Cash sales of goods, goods हम उसको बोलते हैं जिस चीज में एक business डील कर रहा है, तो ये आपका मेन ऑपरेशन है, इसके बिना तो business ऑपरेटिंग माना ही नहीं जाएगा। Operating activity. Cash purchase of goods, भाई गुड्स को परचेज करोगे तभी तो बेचोगे ना, Operating Activity है। पेटेंट्स परचेज्ड, पेटेंट्स आपको पता होना चाहिए क्या होता है, इनटेंजिबल फिक्स्ड एसेट्स होती हैं।
अगर आपने फिक्स्ड एसेट्स परचेज किए हैं तो ये आपकी इन्वेस्टमेंट है, यानी Investing Activity. Then bank overdraft, ये ना ही ऑपरेटिंग है ना ही इन्वेस्टिंग है, ये फाइनेंसिंग है। तो हम लिख देते हैं, हालांकि हमें पूछा नहीं गया, Financing Activity. बैंक से हमने ज्यादा विड्रॉ कर लिया अमाउंट अपनी पर्सनल यूज के लिए, business यूज के लिए, Financing Activity. Purchase of shares, भाई अगर आप शेयर्स परचेज कर रहे हो इसका मतलब आप कहीं पर पैसा इन्वेस्ट कर रहे हो। जैसे मैंने आपकी कंपनी के शेयर्स परचेज किए तो ये मेरी इन्वेस्टमेंट है ताकि मेरे को डिविडेंड मिले, तो Investing Activity है। कमीशन रिसीव्ड ऑपरेटिंग में आएगा क्योंकि कमीशन जो है वो business के ऑपरेशन से ही तो रिसीव होती है। इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर, भाई देखो इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर रिसीव्ड भी हो सकता है, पेड भी हो सकता है। अब इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर कुछ बताया तो हुआ नहीं, तो हम इसको मान लेते हैं पेड। भाई इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर कौन पे करता है? जिसने डिबेंचर्स इशू किए हों। तो मान लो मैंने डिबेंचर्स इशू किए आपको, क्यों इशू किए? क्योंकि मेरे को पैसे की जरूरत थी, मैंने डिबेंचर्स आपको इशू किए, आपकी इन्वेस्टमेंट है, लेकिन मेरा तो सोर्स ऑफ फाइनेंस है ना, मैं डिबेंचर इशू करता हूं ताकि मेरे को पैसा मिले। तो ये कौन सी एक्टिविटी है भाई? फाइनेंसिंग है ना, क्योंकि इंटरेस्ट भी तो पे करना पड़ेगा, मैं आपको इंटरेस्ट दूंगा ना, Financing Activity. तो एग्जाम में ऐसे ही आपको सोचना पड़ेगा, इसकी कोई ट्रिक नहीं है कि आपको रट जाए, सोचना पड़ेगा, थिंकिंग करनी पड़ेगी थोड़ी सी। नेक्स्ट, इनकम टैक्स पेड। अब कुछ बताया तो हुआ नहीं कौन सा टैक्स है, फाइनेंसिंग है, इन्वेस्टिंग है या ऑपरेटिंग है, तो ऑपरेटिंग मान लेंगे। No information is given. Cash received from debtors, भाई उधार में प्रोडक्ट बेचा, अब उसका पैसा मिल रहा है, तो ऑपरेशंस है ना आपके business के मेन Operating Activity. मार्केटेबल सिक्योरिटीज, अच्छा अब आपको एक और इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन बता देनी चाहिए क्योंकि यहां तक अब हम पहुंच ही चुके हैं। देखिए एक और एक्टिविटी होती है जो कि होती है cash and cash equivalents. Cash and cash equivalents यानी business में कुछ ऐसी एक्टिविटीज होती हैं, कुछ ऐसी ट्रांजैक्शंस होती हैं जो कि खुद में ही Cash हैं, जैसे bank, cash in hand, cash at bank, जैसे ये अभी अभी हमने जो डिस्कस की मार्केटेबल सिक्योरिटीज, ये शॉर्ट टर्म सिक्योरिटीज होती हैं जो बहुत ही जल्दी Cash में कन्वर्ट की जा सकती हैं। होती तो ये एसेट्स हैं, करंट एसेट्स, लेकिन बहुत जल्दी Cash में कन्वर्ट हो जाती हैं।
तो इनको हम किसी कैटेगरी में डिवाइड नहीं करेंगे, हम इसको क्या बोलेंगे, Cash एंड Cash इक्विवेलेंट्स। तो यही आपको बताना है कि ये हमारी क्या है, Cash and Cash equivalents. C and C हमने लिख दिया, पता चल जाएगा। इशू ऑफ डिबेंचर्स, ये तो मैंने अभी आपको बताया, अगर मेरी कंपनी डिबेंचर्स इशू कर रही है तो पैसा चाहिए ना मेरे को, इसलिए तो मैं डिबेंचर्स इशू कर रहा हूं। इशू ऑफ डिबेंचर और शेयर्स हम कर चुके हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में गिवन है, आप देख सकते हो। तो financing, then repayment of long term loan. भाई लॉन्ग टर्म लोन लिया था तो इनफ्लो था, अब आउटफ्लो है, लेकिन कौन सा? ऑब्वियसली फाइनेंसिंग, क्योंकि आपने पैसा लिया है तो वापस तो करना पड़ेगा। रिडेम्पशन ऑफ डिबेंचर, रिडेम्पशन का मतलब क्या होता है? रीपेमेंट, पैसे वापस करना, तो ये भी आउटफ्लो है, डिबेंचर्स के पैसे वापस कर रहे हैं, financing. Then interest on investment, भाई आपने कहीं पर पैसा इन्वेस्ट किया तो नो डाउट अगर इन्वेस्ट किया है तो उसमें से तो आपको इंटरेस्ट मिलेगा ना, पे थोड़ी करना है, तो Investing Activity है और इनफ्लो है। Cash पेड टू क्रेडिटर्स, भैया आपने उधार पे प्रोडक्ट परचेज किया था, अब पैसा वापस करना पड़ेगा, तो पैसा वापस करोगे तो आउटफ्लो होगा, लेकिन कौन सा? ऑपरेटिंग, क्योंकि ये business का मेन ऑपरेशन है, उधार पे परचेज किया तो पैसा तो देना पड़ेगा। तो एग्जाम में आपको ऐसे ही थिंकिंग लेकर जानी है। I hope यहां तक आपके सारे डाउट्स क्लियर हो चुके हैं कि ऑपरेटिंग, फाइनेंसिंग और Investing Activity कौन सी होती है। और I hope कि इसके तुरंत बाद आप थोड़ा सा फ्रेश होने के बाद रिवाइज करोगे, लेक्चर को दोबारा विजिट करोगे और फ्रेंड्स के साथ शेयर करने के बाद अपनी सेल्फ प्रैक्टिस भी करोगे। तो सेल्फ प्रैक्टिस के लिए आपके पास ये एक होमवर्क है, Practice Questions, जिसको आप प्रैक्टिस कर सकते हो। इसमें आपको क्या बताना है? Operating, investing, financing, cash and cash equivalents activities के बारे में इन्फॉर्म करना है। लास्ट में हम आपको बता दें डिफरेंस। देखिए सिंपल डिफरेंस है Cash बुक और Cash Flow Statement में। Cash बुक हम पीरियोडिक बेसिस के ऊपर, मंथली बेसिस के ऊपर प्रिपेयर करते हैं, जिससे हमें इतना तो पता चल जाता है कि Cash का बैलेंस कितना है, कौन-कौन सी एक्टिविटीज हैं, लेकिन हमें ये नहीं पता चल पाता कि लास्ट तक Cash पोजीशन क्या रहेगी, Cash का सोर्स ऑफ जनरेशन क्या है और उसकी यूसेज कहां पर है।
हमें ये नहीं पता चलता कि फाइनेंसिंग से कितना Cash इनफ्लो आउटफ्लो हुआ, इन्वेस्टिंग से कितना इनफ्लो आउटफ्लो हुआ और फाइनेंसिंग से कितना इनफ्लो और आउटफ्लो हुआ। इसीलिए Cash Flow Statement प्रिपेयर की जाती है, जिससे हमें डेप्थ में नॉलेज मिल जाती है कि Cash बैलेंस क्या है, कितना Cash आया, कितना Cash गया, कहां से गया, कितना कहां से आया, सोर्स और एप्लीकेशन दोनों पता चल जाती हैं और इन्वेस्टिंग, फाइनेंसिंग और ऑपरेटिंग का भी पता चल जाता है। ये बेसिक डिफरेंस है। लास्ट में आपको पता होना चाहिए कि ये दो मेन कैटेगरीज हैं, जिसमें से एक हमने अभी आपको बता दी, transactions not recorded as cash flow. Business में ना बहुत सारी ऐसी ट्रांजैक्शंस होती हैं जिसको हम Cash Flow मानते ही नहीं है, क्योंकि वो खुद में ही Cash है। जैसे आपने अपना business में से जो Cash था वो उठाकर बैंक में जमा करवा दिया, तो दैट इज Cash Flow. ये खुद ही Cash Flow है, इसको हम किसी भी कैटेगरी में डिवाइड नहीं कर सकते, इसको हम Cash Flow मानेंगे ही नहीं, क्योंकि Cash Flow हुआ ही नहीं है। जो Cash बैलेंस है वो कम हुआ है, लेकिन बैंक का तो इंक्रीज हो गया ना। ऐसे ही अगर आप अपने ऑफिस यूज के लिए अपने बैंक से कोई पैसा विड्रॉ करवा लेते हो तो वो भी माना नहीं जाएगा, इंक्लूड नहीं होगा। Then purchase and sale of marketable securities. अब मार्केटेबल सिक्योरिटीज मैंने बता दिया, शॉर्ट टर्म सिक्योरिटीज, ये एसेट्स होती हैं लेकिन करंट एसेट्स होती हैं, इसको इन्वेस्टिंग में नहीं, इसको Cash एंड Cash इक्विवेलेंट्स में कंसीडर किया जाता है। उसके बाद हमारे पास आता है नॉन Cash ट्रांजैक्शन। बहुत सारी ऐसी ट्रांजैक्शंस होती हैं जिसमें Cash इन्वॉल्व होती ही नहीं है, Cash नहीं है, ना ही वो इनफ्लो है ना ही वो आउटफ्लो है, उसको हम बोलते हैं नो Flow. सो जैसे कि डेप्रिसिएशन, अमोर्टाइजेशन। डेप्रिसिएशन और अमोर्टाइजेशन के बारे में आपको पता है, अ, कोई भी एसेट हम यूज करते हैं तो उसकी डेप्रिसिएशन यानी उसकी वैल्यू डिक्रीज होती है। तो जब वैल्यू डिक्रीज होती है तो हम एक्चुअल में थोड़ी किसी को Cash देकर आते हैं और ये थोड़ी बोलते हैं कि हमारी एसेट डिक्रीज हो रही है, ये लो भाई Cash ले लो। वो तो हम नेचुरल प्रोसेस के थ्रू उसकी वैल्यू डिक्रीज करते हैं, लेकिन Cash का कोई आउटफ्लो तो नहीं होता ना। सिमिलरली जो इंटेंजिबल एसेट्स होती हैं उनकी भी वैल्यू कम होती है, गुडविल, पेटेंट, ट्रेडमार्क, उसके लिए हम अमोर्टाइजेशन वर्ड यूज करते हैं। Cash का इसमें कोई Flow है ही नहीं।
Issue of shares as a bonus, bonus में किसी को शेयर्स इशू कर दिए फ्री में, मतलब तो कोई ना ही Cash आया ना ही Cash गया। Issue of shares for other than Cash, कई बार हम बिल्डिंग परचेज करते हैं, बदले में हम Cash देने की बजाय उसको शेयर्स दे देते हैं, इसमें भी कोई Cash का इनफ्लो आउटफ्लो नहीं है, यानी ये एक तरह से नो Flow है। इन ट्रांजैक्शंस को हम रिकॉग्नाइज करते ही नहीं Cash Flow Statement प्रिपेयर करने के टाइम पर। तो ऑब्जेक्टिव क्या है फिर Cash Flow Statement बनाने का? मेन इसके थ्री ऑब्जेक्टिव हैं। Cash का सोर्स क्या है, कहां से हमें पैसा आ रहा है। दूसरा, Cash कहां जा रही है, इसका आउटफ्लो क्या है, कितना आ रहा है Cash, कहां से आ रहा है, Cash कहां जा रहा है, उसकी एप्लीकेशन है, यूज कहां पर हो रहा है। और लास्ट में हमें आइडेंटिफाई करना है कि इनफ्लो और आउटफ्लो का डिफरेंस क्या है, इनफ्लो ज्यादा है क्या आउटफ्लो ज्यादा है, पैसा आ ज्यादा रहा है या फिर पैसा ज्यादा जा रहा है। सो ये था हमारा फर्स्ट एपिसोड। आई होप ये फर्स्ट एपिसोड आपको बहुत ही एंटरटेन कर रहा होगा। अपने फ्रेंड्स के साथ फिर इसको जरूर शेयर कर दीजिए। ऐसे ही हमारी नेक्स्ट एपिसोड्स के लिए भी आप कॉन्टिन्यूसली देख सकते हैं।